हेलो एब्रीवन वेल्कम टू माई चैनल मैं महेश राय स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल में तो अभी हो रहा है यूपी टीजीटी और पीजीटी को लेके जितने भी इंपोर्टेंट प्रश्न है उसको मैं करवा रहा हूं और इससे पहले मैं आपको बता देता हूं क कि जो कट ऀओ के लिए आपको यूज करनी है उसके भी वी इंपोर्टो हुई है यूफी टीजीटी को लेके अलग इंप सारी वीडियो को देखे सब्रस्क्राइब हो पाएगी ठीक है तो चलिए कल तक हमने 50 कोशन कर लिए थे आज हम 51 से स्टार्ट करते हैं तो कोशन नमबर 50 से स्टार्ट करते हैं तो कोशन नमबर 50 कौन सा राग औरब जाती का है ए जोग कोश बी तोड़ी इसका सही आंसर है सी जोग कोशन नमबर 51 कवाली के पितामा किसे कहा जाता है तो कवाली का जो पितामा कहा जाता है वो कहा जाता है अमीर खुश्रो को ठीक है चल लिए आगे चलते हैं अमीर खुश्रो को गजल के लिए तरानी के लिए भी इनको को सबसे पहले अविश्कारक इनहीं को माना जाता है ठीक है कोशन नंबर 52 वैदिक काल में किन्नर किसे कहा जाता था ए गायक बी वादक सी संगीत निर्देशक स्वर्व रचनाकार डी जो गायर वादन दोनों करें कि जो गायक हो वादक दोनों हो ठीक है तो इसका दो सही आंसर है वो है डी ठीक है जो गायक और वादक दोनों होता था उसे ही किन्नर कहा जाता था उसे किन्नर कहते थे आगी चलते हैं कोशन अवर 53 ठीक है रगुपती रागव राजा राम के स्वर्व रचनाकार कौन है ए नारायन मुरेश्वर खरे बी पंडित विश्णु दिगंबर पलुसकर सी पंडित विश्णु नारायन भात खंडे दी पंडित अन्ना साहेव रतत रत तंजनकर इसका जो सही आंसर है वो है बी रगुपती रागव राजा राम इसके रचनाकार है पलुसकर जी ठीक है चले आगे चलते हैं कोशन अवर 54 मेवाड और स्रीनाथ जी के मंदिर में सास्त्रिय गायन प्रस्तुत करने का सम्मान किसे मिला इसका जो सही आंसर है वो है बी पंडित जस्राज चले आगे चलते हैं कोशन अवर 55 बहत्तर मेल करताओं योजना में विवादी रागों की कुल संख्या कितनी होती है इसका जो सही आंसर है वो है बी 40 होती है बहत्तर मेल करताओं योजना में विवादी रागों की जो कुल संख्या होती है विवादी रागों की जो कुल संख्या होती है वो होती है 40 इंपोर्टेंट है प्रशन ये भी मातु शब्द का प्रियोग निमलिखित में से किसके अर्थ में प्रियुक्त किया गया है ए मुकाम बी गीत का साहितिक अंग सी मात्रा या डी मुर्की इसका जो सही आंसर है वो है बी गीत का साहितिक अंग मातु शब्द का प्रियोग अर्थ के लिए क्या गया है वो गीत का साहित अंग के लिए ठीक है आज चलते हैं कोशन नमर 57 काचीन ग्रंतकारों के अनुसार विपंची शब्द का प्रियोग निमलिखित में से किस वीणा के लिए किया गया है एम गया है नो तंत्री वीना भी विए सब्ध तंत्री वीना सी बारा तंत्री वीना डी त्री तंत्री वीना होती है जिसमें 9 तार होती है , सब्सक्रति जिसमें 7 तार , बारा तंतरि जिसमें 12 तार हूं , और 3 तंतरि में 3 तार हूं , मैं आपको बता दू इसका सही आंसर है jot नो तंतरि , भी पंची वी नामे नौतार होते हैं ठीक है याद रखना इंपोर्टेंट है प्रश्ण ठीक है कोशन नमर फिफ्टी एट सामवेद के दो प्रधान भाग कौन से हैं ए संग्युक्त निर्युक्त बी आहावन अव गाहन सी घनाक्षी और गितांग गी डी आर्चिक और गान तो इसका जो सही आंसर है वो है डी आर्चिक और गान कोशन नमर फिफ्टी नाईंग उदांत अनुदांत ए श्वरित के लिए निम्न में से कौन सा क्रम सही है कि नीचा मध्यम उचा बी है उचा मध्यम नीचा C है उचा नीचा मध्यम डी है मध्यम उचा नीचा इसका सही आंसर है C देखो उदान्त का मतलब होता है उचा अनुदान्त का मतलब होता है नीचे मंदरशब्तक का स्वर अस्वरित आ जाता है मध्यमे मध्यम ठीक है चलिए आगे चलते हैं कोश्च नमर्स 60 रिंग वेद में गीत गातु गाथा ए गायत्र का प्रियोग निम्न B. गिर्धारी C. गायत्री या D. गीत तो इसका सही आंसर है D. गीत ठीक है जो गीत गातु गाथा ये सब कुछ गीत के लिए प्रियोग के लिए गया है इंग वेद में कोश्च नमर्स 61 पंडित आगोबल के अनुसार 36 लंबे वीना के तार पर स्वरो की इस्थापना की विधी के अनुसार सुद्ध मध्यम का इस्थान कहां है कहां होगा A. 32 पे B. 18 पे C. 27 पे या D. 20 पे इसका सही आंसर है 27 पे ठीक है सुद्ध मध्यम कहां पे इस्थापित होगा तो 27 पे इस्थापित होगा चलिए आगे चलते हैं Q. 62 अंतिम प्रवंद जो आज भी लोग प्रिय है A. नौकाच चित्रम B. गीत गोविंदम C. नंद नार चित्रम D. कृष्ण लीला तरंगनी और अंतिम प्रवंद जो आज भी प्रचली था वो है गीत गोविंदम C. इसका जो ऑप्षन है वो B. सही होगा चलिए आगे चलते हैं Q. 63 ध्वनी का लचीला पन लोलता अभी व्यक्त करने वाला तत्व एक काकू बीले से बंदिश यड़ी ताल ठीक है इसका सही आंसर पहले बता देता हूं सही आंसर है काकू ध्वनी का लचीला पन लोलता अभी व्यक्त करने वाला तत्व अगे चलते हैं Q. 64 मध्यम और तार सडज के बीच का कौन सा स्वरांतर है A. दो अनुपात तीन B. तीन अनुपात चार C. चार अनुपात पांच यड़ी आठ अनुपात नौ तो इसका जो सही आंसर है वो है A. दो अनुपात तीन ठीक है Q. 65 प्रसिद संगीत सास्त्री का नाम है इस नाम बताईए A. किशोरी अमोनकर B. प्रवा अत्री C. पंडिजसराज यड़ी B. C. देवा Q. प्रसिद संगीत सास्त्री है यड़ी B. C. देवा ठीक है Q. 66 Q. प्रसिद संगीत में औरव जाती के सब तक का क्या नाम है A. हेप्ताटोनिक स्केल B. हेक्साटोनिक स्केल C. नैचुरल स्केल D. पेंटाटोनिक स्केल और इसका जो सही आंसर है वो है D. पेंटाटोनिक स्केल ठीक है? चलिए आगे चलते हैं Q. 67 सुमलित कीजिए सुची एक और सुची दो दिया गया है आपको मिलान करना है दोनों में तो A है सिद्ध राम यादव B है विनायक बोरा C है रमीश प्रेम D है ब्रिज भोशन कावरा और इनका ओप्शन में दे रखा है फर्स्ट विचित्रवीना दूसरा गिटार तीसरा तार शेहनाई और चौता सुंद्री ऐसे जो भी कोशन होते हैं अनीच आपको औप्शन दे रखे हैं A, B, C, D ऐसे जो भी ऐसे जैसे भी कोशन आते हैं उसमें आप एक अगर समझ गए तो आप समझ लो कि आपने 80% समझ लिया उस आपको एकी से पता चल जाएगा कि आपसर कौन सा है अगर एक से नहीं पता चला तो आप दो आपको पता चाहोनी चीए अगर दो पता चल गए तो आपको आपसर जरूर मिल जाएगा ठीक है तो इसका मैं आपको आपसर बता देता हूँ तो इसका जो सही आपसर है वो है C देखो A का हो जाएगा 4 ठीक है जो सिद्ध राम्यादव है वो सुंदरी बिणा बजाते हैं और सुंदरी बजाते हैं और B जो है वो C से मिलेगा ठीक है विनायक बोरा तार शेहनाई बजाते हैं उसके बाद C दो से मिलेगा रमीश प्रेम गिटार बिजभूशन काबरा विचितर विणा ठीक है बिजभूशन काबरा क्या बजाते हैं विचितर विणा और इनके बारे में बहुत बार पूछा भी गया है विजभूशन काबरा के बारे में ठीक है चलिए आगे चलते हैं कोशन नमर्श सिक्स्टी एट सरगम स्वरलीपी और संकेतिक स्वरलीपी किसने बताई तो इसका जो सही आंसर है वो है बी कृष्ण धन बंदो उपाध है कोशन नमर्श सिक्स्टी नाइन संगीत के गरंथों में सर्वर प्रथम राग शब्र का परियोग किसने किया ए सारंग देप, बी मतंग, सी नारत या डी दंतिल तो इसका जो सही आंसर है वो होगा बी मतंग राग शब्र का सबसे पहले जो प्रियोग किया गया है ब्रह देशी में मतंग ये द्वारा किया गया है कोशन नमर्श सैवेंटी पुष्टी मार की जनक कौन है A. आदी, शंकरा, चारे B. स्री, बल्लव, भाद, चारे C. रामा मात्य D. कुम्भन, दास इसका जो सही आंसर है वो है B. स्री, बल्लव, चारे कोशन नमर्श सैवेंटी बन एक स्वर्ट से युक्त गान को क्या कहते है A. सामिक, B. गाथिक, C. आर्चिक या D. अर्णयक कोशन नमर्श सैवेंटी बन है तो इसको कहा जाता है क्या C. आर्चिक एक स्वर्ट से प्रियुक्त होता है आर्चिक, दो से गार्थिक, तीन से सामिक ठीक है आगी चलते है कोशन नमर्श सैवेंटी टू दो स्वर्ट से युक्त गायन को क्या कहते है A. गाथिक, B. सामिक, C. अर्णयक या D. आर्चिक अभी अभी मैंने आपको बताया था ये इसका सही आंसर है गाथिक दो स्वर्ट से गाथिक होगा आगे चलिए कोशन नमर्श सैवेंटी टू भारतिय संगीत में एक मात्रा के लिए पश्यात संगीत में किस चिन्न का परियोग होता है A. मिनीन B. क्रोचेट C. क्वाटर D. ब्रीव इसका जो सही आंसर है वो है क्रोचेट भारतिय संगीत में एक मात्रा के लिए पश्यात संगीत में किस चिन्न का परियोग किया जाता है पश्यात संगीत में प्रोचेट चिन्न का परियोग किया जाता है ठीक है चलिए आगे चलिए Q. 74. गंधार एव मद्यम के बीच कौन सा स्वरांतर है? A. मेजर टोन इंटर्वल B. मेजर शिक्स इंटर्वल C. सेमी टोन इंटर्वल D. माइनर टोन इंटर्वल इसका जो सही आंसर है वो है C. सेमी टोन इंटर्वल चलिए आगे चलते हैं Q. 75. भरत ने नाट सास्तर में कितने रसों की चर्चा की है A. 9. B. 8. C. 10. यड़ी 17 तो इसका जो सही आंसर है वो है 8 भरत ने जो नाट सास्तर में रसों की चर्चा की है वो 8 रसों की चर्चा होने की है नार्दिय शिक्षाग्रंथ पर T का किसने लिखी A. महराना कुम्भा B. तंतिल C. पार्शवदे D. सुभांकर भट और इसका जो सही आंसर है वो है D. सुभांकर भट 76 का D होगा इंपोर्टेंट है पर्शनौर Q. नबर 77 छे सुरो को चार मात्रा में बजाने की लैकारी को पश्चात संगीत में क्या कहते हैं A. सेफ्टोलेट B. सेक्स्टोलेट C. किविटन्टू प्लीट D. क्वार्डर प्लीट लिप्ट ठीक है क्वार्डर लिप्ट लिट B. आंसर्स का सही होगा Q. नमर 78 फिरोज खा का उपनाम क्या है? A. सदारं B. रंगीले C. सोख रंग D. अदारं और इसका जो सही आंसर है वो है अदारं ठीक है? फिरोज खान का उपनाम अदारं है Q. नमर 79 स्टाफ नोटीशन में एक बटे चार मात्र को दर्शाने वाले नाम पर सही काच्चिन लगाई है A. क्रोचेट B. क्रेवेवर C. सेमी ब्रेव D. मिनी और इसका जो सही आंसर है वो है A. कोचेट प्रश्ण 80 पश्चात वादिवरिंद संचालक कौन रहे है A. हरी प्रशात चौरस्या B. पंडित रवी शंकर C. उस्ताद अलाउदीन खान D. जूबीन महता तो इसका जो सही आंसर है वो है D. जूबीन महता ठीक है इन्होंने ही पश्चात वादिवरिंद के संचालक इनको ही माना जाता है जूबीन महताजी को ठीक है तो यह थे आज के हमारे 30 प्रश्ण मुझे उमीद है आप सभी को अच्छा लग रहा है अच्छा लग रहा है तो चैनल को सस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए बैल आइकन को प्रेस कीजिए कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट करके आप पोस्ट सकते हैं बाकि हमारा टेलीग्राम है अब सचे से पूछ सकते हैं तो अगर्श करके देखना चाते हैं तो वह भी देंख सकते हैं और म्यूजिक एक्जाम घ्रीघ ओल electr созн quit टेलीग्राम पर ओल्यूजिक इग्जाम के नाम से यहीडेना प्राइऑ आए टेलीग्राम पर आप से आपको किसी भी प्रकार की आपको दिक्कत होती है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं बागे आप शेयर जरूर करें चैनल को आपकी हेल्प हो रही है लोगों तक भी हेल्प करें कर भला तो हो भला तो आज के लिए इतना ही थाइंक्यू एवरिवन जैहिन जैभारत